आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारी सेट लेके आया है इसकी सभी पारट मैंने अपलोड कर दिया है इसके पाच पारट मैंने चैनल पे अपलोड किये हुए है हुड़ी वाली ये स्वेटर है बहुत ही प्यारा सा हमारा ये इस तरह सेट बनके आया है तो पाच पारट अपलोड किये हैं आज हमारा ये पारट नमबर 6 रहेगा इसके अंदर मैं इसकी ये सेट के साथ पजामी बनाना बताऊंगे स्टेप बाइ स्टेप डिजाइन डालते हुए टू कलर में टिजाइनर पजामी पैंट बोलिए पजामा बोलिए या आप इसको ट्राउजर बोलिए बहुत ही प्यारा साहिए हमारा सेट बनके आएगा इसको मैं आपको स्टेप बाइ स्टेप बनाना बताऊंगे तो चलिए इसको बुना शुरू करेंगे तो इस पैंट का एक पारट मैंने बनाया हुआ है पजामी बोलिए या आप इसको पजामा पैंट बोलिए या ट्रावजर बोलिए इस तरह से मैंने इसको बनाया है जो डिजाइन मैंने इसके स्वेटर में डाला है वही डिजाइन मैंने इसके पजामा पैंट में डाला है बहुत बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बना है और बनाना बहुत ही आसान है तो देखिए इसके मैंने पांच पारट पहले अपलोड किये हुई है जो मैंने स्वेटर बनाया हुआ है तो देखिए आप ये स्वेटर देखिए ये स्वेटर मैंने स्टेप बाइस्टेप बनाना बताया यह हुड वाला स्वेटर है इसके पांच पारट मैंने अपलोड किये हुए है चैनल पर आप विजिट कर सकते हैं आज यह पारट 6 है पारट 6 में मैं आपको इस स्वेटर के साथ पजामा पैंट बनाना बताऊंगे तो देखे यह मैंने किस तरह से बनाई है सेम ऐसे ही हम दूसरा पारट बनाएंगे यहां पर देखे मैंने स्टार्टिंग में 41 फंदे डाले है और फिर मैंने यह दूसरा कलर लगाके सेकेंड कलर जोइंट करके डिजाइन डालते हुए इसको बनाया है तो जैसे हमने इसमें फंदे बढ़ाएं जैसे हम बाजू में बढ़ाते जाते हैं ऐसे ही हम फंदे बढ़ाएंगे क्योंकि यह हम पजामी टाइफ में बनाएंगे जब हमने यह second color लगा एक फंदा यहां पे बढ़ाया एक यहां पे बढ़ाया फिर से एक बेस कलर लगाया एक फंदा यहां से बढ़ाया एक फंदा यहां से बढ़ाया जब भी हमने कलर चेंज किया एक एक फंदा हम बढ़ाते गए यहां तक तो मैंने ये 7 डिजाइन इसके अंदर डाले है 7 डिजाइन डालने के बाद फिर मैंने यहाँ पर ये 8 सलाई यां फिर ऐसे प्लैन बुनी है एक फंदा 4 सलाई के बाद दूसरा फंदा फिर से 4 सलाई के बाद बढ़ाया है तो मेरे टोटल यहां पे 41 फंदे यहां पे थे और 17 फंदे मैंने यहां पे बढ़ाई हैं हर चोथी सलाई में फंदा बढ़ाते गई हैं जैसे यह color joint किया एक फंदा हमने यहां से बढ़ा दिया फिर से यह color joint किया फिर से एक फंदा बढ़ा दिया ये चार-चार सलाईओं बनती जाएंगे, चार बेस कलर की, चार हमारी सेगिंड कलर की, और साथ मैंने डिजाइन इसके अंदर डाले हैं, सत्रा फंदे इस साइड से बढ़ेंगे, तो इसी तरह से बढ़ाते विए फिर हम इसके उपर वाले पारट को बनाएंगे, इसकी फिर हम आसन की घटाई करेंगे, और फिर उपर लाश्टिक डालने के लिए बोर्डर बनाएंगे, तो चलिए, देखते हैं, ये कैसे बनाई गई है, तो देखें, यहाँ पर मैंने ये फोर्टी वन फंदे डालके, सेकेंड कलरें ज्वाइंट किया है, जब सेकेंड कलर मैंने ज जब सेकेंड कलर लगाया, तो मैंने फंदा बढ़ा लिया, फिर ये सलाई मैंने चार इसकी सेकेंड कलर की बनाई, अब हम इसका डिजाइन बनाएंगे, तो देखेंगे, जो डिजाइन हमारा ये बनता है, ये चार के मल्टीपल पलस वन, चार के हिसाब से फंदे डालके, एक फंदा डालेंगे, तो ये डिजाइन अच्छे से अट्रजेश्ट हो जाएगा, और जब हम ये यहाँ पर फंदे बढ़ाते जाएंगे, तो हम डिजाइन भी अट्यस्ट करते जाएंगे, आप देखिए हमने 41 फंदे डाले, फिर एक फंदा हमने यहां से बढ़ाया, ए पिर से ये फंदा बुना, अब हम ये तीन फंद में डिजाइन डालेंगे। तो जो बीच वाला फंदा है, इसके तीसरे हूर में यहां पर सलाही डालेंगे, और लूप का फंदा ऐसे बना के इसको वापिस पलटते हुए इस सलाही पे लेंगे। फिर वापिस जिसी पे डाल लेंगे और तीन फंदे ऐसे बगैर बुने उतारेंगे इस लूप वाले फंदे के अंदर ऐसे सलाई डाल लेंगे और तीन के उपर से ऐसे गिराएंगे फिर से एक फंदा बनाएंगे तो देखिए स्टार्टिंग के ये दो फंदे जैसे छोड़ते वे इनहीं चार फंदों को हम बार बार रेपीट करेंगे फिर से यहाँ पर सलाई डाल लेंगे तीसरे होल में और फंदा बनाएंगे इसको वापिस इसी पर लेंगे फिर ऐसे करेंगे एक दो तेन फिर से ऐसे बुनेंगे फिर एक फंदा बनाएंगे फिर से तीन फंदों में डिजैंड लेगा तो बीच वाले फंदे के सेंटर में सलाई डाल लेंगे और ऐसे लूप का फंदा बना लेंगे पल्टेंगे वापिस इसी में डालेंगे फिर ये तीन फंदे ऐसे इस लाई में डालते हुए लूप वाले फंदे को इसके उपर से ऐसे गिरा देंगे इस तरह से फिर एक फंदा ऐसे बनाएंगे तो सेम ऐसे ही डिजाइन को repeat करते हुए जाएंगे लास्ट में फिर आपके ऐसे ही दो फंदे बन जाएंगे, एक डिजाइन का एक फंदा है तो जब हम इसमें फंदे ये डिजाइन मैंने स्वेटर के फर्स्ट पार्ट में सेगेंड में स्टैप बाइ स्टैप बनाना बता है सेम ऐसे ही बनेगा जैसे मैंने यहाँ पे बनाया है तो अब देखिए इस सलाई को मैं पूरा बुन लेते हूं फिर मैं आपको इसको दिखाऊंगी आगे कैसे बनाएंगे ऐसे पल्टेंगे इस तरह से डिजाइन तो मैंने यह पहले आपको बताया हुआ है सिरफ जैसे फंदे बढ़ेंगे तो डिजाइन को कैसे बुनते जाएंगे अब देखिए यहां तक डिजाइन बराबर है फिर यहां पर डिजाइन बड़ा हुआ है क्योंकि यहां जो फंदे बड़े हमने एक डिजाइन और बना दिया ऐसे ही बनाते जाएंगे तो इसको बना के इस सलाई को फिर मैं दिखाती हूँ आपको आगे कैसे बुलेंगे अब आ गई हम लास्ट में तो इस लूप के फंदे को वापिस इसी सलाई में लेंगे ऐसे पलटेंगे और तेन फंदे ऐसे ही उतारेंगे बगैर बुले प्लूप वाले फंदे को इसके उपर से गिराएंगे, अब देखिए जैसे स्टार्टिंग में दो फंदे थे, ऐसे ही हमारे लाश्ट में दो फंदे आ जाएंगे, ऐसे, इस तरह से डिजाइन आ गया, एक बात का आप द्यान रखिएगा यहाँ पर, अब देखिए यह डिज का तीन फंदे स्लिप केंगे, ऐसे बनेंगे, जब हमारे यहाँ पर इस फंदे से अलग चार फंदे बन जाएंगे, तो फिर यहाँ से हमारा एक डिजाइन उपर बढ़ जाएगा, यही डिजाइन आगे अड़ जैस्ट हो जाएगा, तो देखिए अब इसको कैसे इसको भी बुनेंगे, और जो यह तीन फंदे हमारे बगएर बुने हैं, इसमें से एक फंदा बुनेंगे, यह स्लिप करेंगे, फिर बुनेंगे, एक यह बुनेंगे दो, फिर इसमें से एक बुनेंगे तीन, तो यह इस तरह से डिजाइन बनेगा, बीच वाले को ऐसे ही उतारेंगे, फिर एक, दो और ये तेन, फिर बीच वाले को ऐसे उतारेंगे, फिर से एक, दो, तेन, अब फिर से ये बीच वाले को ऐसे ही उतार लेंगे बगैर बुना, तो ऐसा ही करते हुए इस पूरी स्लाई को हम बुन लेंगे, बहुत ही एजी डिजाइन है अगर आपको मेरा ये स्वेटर का डिजाइन पसंद आए बनाने का तरीका पसंद आए तो प्लेज वीडियो को लाइक कीजिए फ्रेंड्स क्रूप में सेर कीजिए चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालू तो आपको उसका नोटिकेशन सबसे पहले देखने को मिलता रहे है तो इसी तरह से ये तीन फंदे हम बेस कलर से ऐसे बुनते जाएंगे सेंटर वाले को ऐसे स्लिप करेंगे फिर से ऐसे ही बुनेंगे एक, दो और ये तीन फिर इस बीच वाले को ऐसे ही उतार लेंगे बगेर बुना फिर से एक, दो और तेन तो अब फिर आज़े ये सीधी तरफ तो देखिए ऐसे ये डिजाएंट डल गया अब इस पूरी स्लाई को हम सीधा सीधा बेस कलर से बनेंगे चार स्लाई हमारी बेस कलर से बनेंगी और चार स्लाई अब ये बगेर बुना फंदा है, इसको भी सीधा ही बुनेंगे बहुत ही easy design है, इसको beginners भी आसानी से बुन लेंगे जिसको सिरफ उल्टा सिधा बुनना आता है वो भी इसको आसानी से बना देंगे तो इस पूरी स्लाई को ऐसे सिधा सिधा बुनेंगे और जब हम दूसरी तरफ से आएंगे तो पूरी स्लाई को उल्टा उल्टा बुनेंगे तो देखिए एक बार ये डिजाइन हमारा बन गया है चार सलाई हमारी ये क्रीम कलर की है और चार सलाई उपर हमारी ये रेड कलर की है तो आठ सलाई या बन चुगी है डिजाइन कम्पलीट हो गया है अब फिर से कलर चेंज करेंगे तो जैसे हमने यहां पे ये चार सलाई प और फंदा इस तरह से बढ़ा लेंगे फिर आगे पूरी सलाही को बुन लेंगे तो चार सलाही ये प्लैन बुनेंगे सीधी तरब से सीधी और बैक साइड से उल्टे तो इस तरह से पूरी रोग को हम सीधा सीधा बुल लेंगे तो यहाँ पर चार सलाइया बना के फिर आपको मैं दिखाती हूँ एक फंदा अब यहाँ पर बढ़ा लिया है एक फंदा हम लास्ट वाले फंदे से पहले बढ़ा लेंगे तो दोनों तरफ से बराबर एक एक फंदा कलर चेंज करेंगे तब एक फंदा बढ़ाएंगे फिर चार सलाईया बन जाएंगे, दूसरा कलर जब लगाएंगे तो एक फंदा फिर से साइड में, दोनों तरफ एक एक फंदा बढ़ा लेंगे तो इसी तरह से बनाते हुए, जैसे मैंने यहां पे बनाई है, यहां तक हम इसको बून लेंगे यहाँ पर भी हमारे बराबर डिजाइन डले हैं जब यहाँ पर हमने आगे बढ़े तो यह फंदे हमारे बढ़ते गए एक, दो, तीन, चार चार फंदे बढ़ गए यहाँ पर फिर हमारा एक डिजाइन एक्स्ट्रा बन जाएगा एक यहाँ पर एक साइड में तो ऐसे ही बनाते जाएंगे फिर यहां तक बनेगा फिर ऐसे आगे जागे डिजाइन बन जाएगा अगर आप ये प्लैन रखना चाहते हैं तो प्लैन रख सकते हैं जहां पर मैंने डिजाइन डाला है डिजाइन से पहले जितने फंदे बढ़े आप प्लैन 20 को रख सकते हैं और फिर साथ डिजाइन डालके फिर आठ सलाई मैंने ये प्लैन कलर की बुनी है करीम की चार सलाई बुनने के बाद फंदा बढ़ाया एक फंदा यहाँ पर बढ़ गया हमारा कलर चेंज हुआ फिर चार सलाई बनने के बाद फंदा बढ़ाया तो दो फंदे उपर बढ़ गये और 15 फंदे यहां तक हमारे बढ़े हैं तो टोटल बोडर से उपर और आरम होल की गटाई तक ये जो पैंट की गटाई है सोरी आसन की यहां तक हम इसकी 17 फंदे बढ़ा लेंगे 17 फंदे यहाँ पर बढ़े हैं और 17 फंदे हमारे दूसरी तरफ बढ़े हैं फिर हम इसकी आसन के घटाई करेंगे जब हमारे यहाँ पर टोटल 75 यानि 75 फंदे हमारे बन जाएंगे तब हम इसकी घटाई करेंगे तो यहाँ तक मैं इसको बना लेती हूँ सेम ऐसे ही बनेगा जैसे मैंने यहां पर बनाया है, सेम यहां तक आप बुन लिजिएगा, फिर आगे इसकी आसन की घटाई बताएंगे, इसकी आसन की घटाई कैसे की है, बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बनाया है, और इसी तरह से आप जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, साथ, साथ डिजाइन मैंने इसमें डाले हैं, और इसकी लैंथ अगर हम मेजर करें, तो देखिए, यहां से बॉर्डर से लेके, और जो आठ सलाई बनाई है, यहां तक यह पूरा आठ इंच मैंने बनाया है, आठ इंच बनाने के बाद, फिर मैंने इसकी आसन की घटाई की और पूरी कम्पलिट इसकी लैंथ देखें, तो यह पूरी 14 इंच बनके तयार है, तो इसको यहां तक आप इसको बना लेजिए, और मैं भी इसको बना लेते हूं, फिर आगे इसको बताएंगे इसकी आसन की घटाई हमने कैसे की है, तो देखिए, पजामी की मैंने लैंथ कम्पलिट कर लिया है, जैसे मैंने इसके अंदर ये साथ डिजाइन डाल ले थे, ऐसे ही मैंने इसके अंदर साथ डिजाइन डाल लिये हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, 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 डिजाइन गुनने के बाद उपर मैंने ये आट सलाईयां प्लैन गुनी है इस सेकंड कलर से तो यहां से जब हम फंदे बढ़ाते गए तो एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे फिर यहां पर बढ़ाया पंद्रे और फिर चार सलाई पूरी होने के बाद बढ़ाया सूले और फिर बढ़ाया सत्रे तो सत्रे फंदे यहां पर बढ़ गई हमारे और सत्रे ही फंदे हमारे यहां पर बढ़ गई तो दोनों तरब से सत्रा-सत्रा फंदे बढ़ाये तो चोटिस फंदे दोनों साइड से बढ़ गई 41 फंदे मैंने border में यहाँ पर डाले थे 41 के अंदर अगर हम 34 फंदे add करेंगे तो 75 फंदे हमारे total बन गई यानि 75 41 डाले थे और यहाँ पर 17 फंदे यहाँ पर बढ़ाए 17 यहाँ पर total यहाँ पर 75 फंदे बन गई अब हम इसकी आशन की घटाई करेंगे जैसे हमने इसके अंदर की है तो देखे सेम ऐसे ही घटाई होगी यहाँ तक बुनने के बाद जब हमारे 7 डिजाइन complete होगे तो फिर हमने यहाँ से इसका base color को cut किया है और इस color से जैसे यहाँ पर plan बुनी है ऐसे ही बुनेंगे तो यहाँ तक हमारी बन चुकी है अब हम इसकी आशन की घटाई करेंगे तो देखिए दो फंदे लेंगे दो का एक करेंगे फिर वापिस इसी पे लेंगे और दो का एक करेंगे फिर से इसी पे लेंगे और दो का एक करेंगे अब धागे को पीछे करेंगे तो यहाँ पर यह तीन फंदों की घटाई हो गई है अब पूरी स्लाई को हम ऐसे सीधा सीधा बुल लेंगे तो यहाँ पर तीन की घटाई की है फिर पूरी स्लाई को बुलेंगे लाश्ट तक सीधा-सीधा फिर बैक साइड से फिर तीन की घटाई करेंगे तो ये पूरी सलाई को मैंने बुल लिया अब यहाँ से फिर तीन फंदे की घटाई करेंगे दो फंदे लेंगे दो की एक करेंगे फिर से इसके उपर लेंगे और आगे से एक फंदा लेके दो का एक करेंगे फिर वापिस इसी पर लेंगे और दो का एक करेंगे इसको ज़्यादा टाइट नहीं रखेंगे नहीं ज़्यादा लूज रखेंगे फिर आगे पूरी स्लाई को हम ऐसे उल्टा उल्टा बना लेंगे तो दोनों तरफ से हमारे तिन तिन फंदों की घटाई हो चुकी है आसन के लिए एक बार सीधी तरफ से होगी फिर यहां से उल्टी तरफ से होगी तो इसको पूरी सलाई को मैं बुल लेती हूँ फिर दिखाती हूँ आगी तो ये पूरी सलाई को मैंने उल्टा-ल्टा बुल ले अब फिर आज ये सेधी दरफ फर्स्ट रो में यहां तीन फंदे की घटाई के थी अब की बार दो की करेंगे तो दो का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा कम हुआ फिर वापिस इसी पे लेंगे और दो का एक करेंगे तो दो फंदे कम हुए धागा पिछे करेंगे अब फिर पूरी स्लाई को हम ऐसे ही सिधा सिधा बना लेंगे पूरी रो को लाश्ट तक बुन लेंगे फिर बैक साइड में आएंगे फिर यहां पर दो फंदों की घटाई करेंगे पूरी स्लाई को सिधा सिधा बुल लिया अब आज यह बैक साइड में अब यहां से फिर से दो फंदे की घटाई करेंगे तो दो का एक फंदा बनाएंगे फिर वापिस इसी पे लेंगे और आगे से एक फंदा लेंके दो का एक करेंगे तो दो फंदे के घटाई हमारी हो गई अब फिर से पूरी सलाई को सीध उल्टा-उल्टा बुनते भी कम्पलीट कर लेंगे तो पूरी स्लाई को उल्टा उल्टा बुन लिया, अब फिर आज़े ये सीधी तरफ, फर्स्ट रो में तीन फंदे की की, फिर दो की की, अब की बार एक फंदे की घटाई करेंगी, दो का एक बनाएंगी, अब धागा पिछे करेंगे, और पूरी स्लाई को हम सीधा सीधा फंदे की घटाई करेंगे, तो दोनों तरफ से तीन, दो, एक की, और यहाँ पर भी तीन, दो, एक की घटाई करेंगे, घटाई कम्पलिट हो जाएगी, फिर इसको हम ऐसे उपर बनाएंगे, पलैन जैसे ये हमने बुना है, कोई फंदा नहीं घटाएंगे, उसको मैं आपको मेजर करके दिखाती हूँ, कि राउंड में कितना बना है, यहाँ से हमने ये बनाना शुरू किया था, इस तरह से ऐसे राउंड में करेंगे, तो यह हमारा साढ़े चार इंच ये क्रीम कलर से बुना है, साढ़े चार इंच कम्पलिट होने के बाद, फिर हम उप दालेंगे, बेस कलर का धगा हम उल्टी तरब से ऐसे यहां से लगाएंगे, और फिर दोनों तरब से उल्टा उल्टा बुनते हुए, हम यहाँ पर ये बीस लाईयों का बोर्डर बनानेंगे, और इसकी टोटल लेंथ अगर हम यहां से मेजर करें, यहां से जहां से हमने इ तो यह 4 इंच करीम कलर में बनेगा और 20 सिलाईयां उपर बोर्डर की बना लेजिए तो इसको बना के फिर मैं इसके आपको सिलाई और इसके बोर्डर को फोल्ड करना बताऊंगी तो इसको बना के फिर दिखाते हैं तो दिखें legitimately के इस पैंट के दोनो पार्ट बन के तयार हो गई है, तो अब देखें इसकी सिलाई कैसे करेंगे। दोनों पार्ट मैंने बुले लिये हैं, इस तरह से हम इसकी घटाई की हुई है, अब देखें हम यहां पर इसकी सिलाई कैसे करेंगे। दोनों पारट ऐसे रखेंगे दोनों को अंदर की तरफ सीधा करेंगे ऐसे ऐसे करके इसको यहां से यहां मिलाएंगे ऐसे जितना पारट यह हमारा बेस कलर में है रेड में इसको रेड से सिलाई करेंगे यहां से यहां तक इसकी इस कलर से सिलाई करेंगे तो यहां पर देखिए अब हम सोई में दागा डालेंगे तो यहां पर एक नोट लगा के इसको ऐसे पक्का कर लेंगे यहां पे नोट लगाएंगे और इसके सिलाई हम करेंगे बारिक बारिक टांके लगाते हुए यहां तक हम इसके सिलाई कर लेंगे तो यहां तक सिलाई कर ली है अब देखिए इसके इस पारट को इस पारट से सिलेंगे इसकी यहां से यहां तक सिलाई कर लेंगे बारिक बारिक टांके लगाते हुए इसकी सिलाई यहां पर पक्का करेंगे और इसको यहां तक सील लेंगे तो यहां पे नोट लगाके इस धागे को कट करेंगे तो देखिए इस तरह से ये उपर से हमारा ज्वाइंट हो चुकर है अब देखिए इसकी सिलाई यहां से इस पारट को ऐसे सील लेंगे ऐसे पकड़ेंगे इसको यहां से यहां तक इसको क्रीम धागे से सिलाई करेंगे और ये दूसरे पारट की भी यहां से यहां तक हम सिलाई कर लेंगे ऐसे तो इन दोनों पारट को यहां से यहां तक और यहां से यहां तक इसको सील के फिर दिखाती हूँ निच्चे की सिलाई कैसे करेंगे तो देखे आशन की सिलाई इसकी complete हो चुकी है उपर के यहां से यहां तक आगे की तरप से भी और बैक से ऐसे हैं अब देखे अब हम इसकी सिलाई करेंगे यहां से यहां तक सिलाई करेंगे फिर यहां से यहां तक करेंगे तो इसे सिलाई कर लेंगे बार एक बार एक टांके लगाते हुए डिजाइन के अंदर ऐसे डिजाइन को मिलाएंगे ऐसे डिजाइन के अंदर डिजाइन को मिलाते हुए इसकी सिलाई को कम्प्लीट कर लेगे यहाँ पर नोट लगा के इसको पक्का करेंगे जहां से स्टार्ट करेंगे सिलना यहाँ पर एक नोट लगाएंगे अब यहाँ से लेके यहाँ से और यहाँ तक इसकी सिलाई करेंगे तो इसकी सिलाई कम्पलेट कर लेते हैं फिर दिखाते हो आपको तो देखिए दोनों पारट की यहाँ से यहाँ तक सिलाई में निकर ली है अब जो उपर हम लास्टिक डालेंगे इस पारट को हम फोल्ड करेंगे तो देखिए किस तरह से करेंगे यहाँ से यहाँ ऐसे रखेंगे इस तरह से ये टोटल दस लाइने हैं यहां से यहां तक तो पाँच लाइनों को अंदर की तरफ ऐसे मोड़ेंगे और यहां से इसकी सिलाई करना शुरू करेंगे ऐसे बारिक बारिक टांके लगाएंगे जो यहां से यह रेड कलर है इसके अंदर से सुन डालेंगे और इसके अंदर डालके ऐसे इसके सिलाई करेंगे फिर इस रेड के अंदर डालेंगे इसके अंदर डालेंगे ऐसे ऐसे इसकी चारो तरब से सिलाई करेंगे यहां आने के बाद थोड़ा सा रास्ता हम इसका यहां पर छोड़ेंगे लास्टिक डालने के लिए तो इसको चारो तरब से इसी तरह से इसके सिलाई कर लेंगे इस करीम धागे को नहीं उठाएंगे जो ये रेड धागा है फंदा है इसके अंदर ऐसे सिलाई डालेंगे और रेड के अंदर ही डालते हुए ऐसे सिलेंगे फिर यहां से पता भी नही यहां से मैंने यह थोड़ा सा पारट रखा है लाश्टिक डालने के लिए यहां पार तो लाश्टिक लेंगे लाश्टिक हम किस तरह से डालेंगे बच्चे के चारो तरप से गुमागे आप ले लीजिएगा जितनी लाश्टिक ऐसे गोलाई में आएगी उसमें से आप 4 तो उसमें से आप 4 इंच घटा देजिएगा तो 16 इंच बच जाएगी 16 का जब हम यह डालेंगे और तो यह ऐसे खिचके साइज परफेक्ट आएगा तो बच्चे का नाप लेके आप इसके अंदर लाश्टिक डाल सकते हैं तो देखिए यहां से मैं इससे सलाई ले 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 हम रख लेएगे तो साइज के हिसाब से इसमें डालके और फिर एक्सट्रा लाश्टिक को हम काड लेनगे तो यहां से इसको कट करेंगे कब दिखें जो ये दोनों जॉइंट है इसके हम यहां पिए से रखे इसके सिलाई कर लेंगे इा तो आप इसकि सिलाई मनसीन से कीज़िये या आप इसकी ऐसे ही सोई धागे से सिलाई पका करके इसको अच्छे से कई बार टाके लगाते हैं इसकी सिलाई हम कर लेंगे ऐसे इसको पका कर लेंगे और फिसके अंदर डालके इस पार्ट को भी सील देंगे तो यह हमारी पजामा पैंट बनके कम्पलिट हो कही है पजामे बोलिए या पजामा बोलिए बहुत ही प्यारे सा सुंदर सा हमारा यह सेट बन गया है तौज देखे अगर आपको यह डीजाइन पसंद आए मेरा बताने का तरीका पसंद आए मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लेज वीडियो को लाइक कीजिए फ्लेंड्स ग्रूप में सेर कीजिए चैनल पे नई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और कमेंट सेक्षन में बताएगा कि आपको हमारा ये डिजाइन कैसा लगा और बताने का तरीक आपको कैसा लगा थेंक्यू